शरीर के रंग को गोरा करने का एक बहुत ही कमाल का हैक आपके साथ आज मैं शेयर करने वाली हूँ। स्किन वाइटनिंग के लिए, डार्क स्किन को रिमूव करने के लिए, अपने कॉम्प्लेक्शन को फेयर बनाने के लिए एक बहुत ही अमेजिंग रेमेडी आपके साथ शेयर करूँगी, जो कि एक ही बार में आपके शरीर को दूध जैसा गोरा और सुंदर बना देगी। सबसे पहले मैंने यहाँ पर टूथपेस्ट, इनो और लेमन का यूज़ करा है। टूथपेस्ट का इस्तेमाल केवल हम अपने दांतों को साफ़ करने के लिए ही नहीं करते, स्किन वाइटनिंग के लिए भी टूथपेस्ट वाकई में कमाल का होता है। अब टूथपेस्ट आपको कौन सा लेना है? मार्केट में दो अलग अलग तरीके के टूथपेस्ट आते हैं, एक जेल वाला और एक व्हाइट वाला टूथपेस्ट। स्किन वाइटनिंग के लिए हमें व्हाइट टूथपेस्ट का यूज़ करना है। इसके अलावा मैंने यहाँ पर इनो का भी इस्तेमाल करा है। वैसे तो इनो का इस्तेमाल हम लोग करते हैं एसिडिटी की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए, पेट को साफ़ रखने के लिए, लेकिन इनो का इस्तेमाल कर कर हम अपने शरीर के रंग को भी गोरा बना सकते हैं। और नींबू का रस इस्तेमाल करा है हमने इनो को एक्टिवेट करने के लिए, और वैसे भी नींबू में होती है खटाई, जो कि स्किन पर हो रहे डार्क स्पॉट, पिगमेंटेशन को, दाग धब्बों को दूर करने में मदद करती है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर टूथपेस्ट लिया है, लगभग दो चम्मच टूथपेस्ट लेंगे हम इसमें, आधा इनो का पाउच लेंगे हम। एक इनो का पाउच मात्र चार या पांच रुपए का आता है। आपको एक बार में केवल एक ही इनो के पाउच का इस्तेमाल करना है और बाकी आधे को आप अच्छी तरीके से बंद कर कर रख दीजिए, एयर टाइट जार में बंद कर कर रखें, हवा के कॉन्टेक्ट में नहीं आना चाहिए। अब हम टैनिंग को रिमूव करने के लिए यहाँ पर कॉफी का इस्तेमाल करेंगे। टैनिंग जो होती है ना, वो डार्क स्पॉट से बहुत डिफरेंट होती है। टैनिंग धूप में रहने की वजह से होती है, स्किन को साफ ना करने की वजह से भी डेड स्किन सेल्स की लेयर हमारे शरीर पर डिपॉजिट होना शुरू हो जाती है और ऐसे में पूरी की पूरी स्किन का कलर हमारा डार्क हो जाता है। तो टैन को रिमूव करने के लिए सबसे बेस्ट होता है कॉफी पाउडर। कॉफी टैनिंग को भी हटाता है और हमारे शरीर के लिए एक कमाल का बॉडी स्क्रब की तरह भी काम करता है। तो मैंने इसमें एक चम्मच कॉफी पाउडर डाला है रंग को निखारने के लिए। गोरा रंग पाना हर किसी का सपना होता है। रंग को गोरा करने के लिए मैंने इसमें एक चुटकी हल्दी पाउडर भी डाला है। हल्दी हमारे रंग को निखारने में मदद करेगी, स्किन में बहुत ही नेचुरल सा ग्लो ऐड भी करेगी। और अब हम इसमें डालने वाले हैं इनो पाउडर। तो मैं इसमें डालूँगी इनो, लगभग दो चम्मच हम इसमें भरकर इनो डालेंगे, आधा पूरा इनो का पाउच डालेंगे। और क्योंकि अभी ठंड का मौसम है, हम सभी की स्किन बहुत ज्यादा ड्राई, फ्लेकी, पैची हो रही है, तो हम इसमें नारियल का तेल भी डालने वाले हैं। कोकोनट ऑयल स्किन को लंबे समय तक मॉइस्चराइज रखने में मदद करता है। स्किन में मॉइस्चर बना रहता है, स्किन बेबी सॉफ्ट रहती है, फटती नहीं है, क्रैकी नहीं होती। इनो डाल दिया है मैंने, थोड़ा सा नींबू का रस डाल दिया है। बस अब सभी चीजों को मिक्स करें और आपको इसका पेस्ट बनाकर तैयार करना है। जैसे ही सभी चीजें अच्छे से मिक्स हो जाएं, आपको झाग को बैठने नहीं देना है, तुरंत आपको इसको अप्लाई करना है। ये अभी एक्टिवेट हो चुका है और आपको क्या करना है, एक पतली लेयर अप्लाई करना है। जहाँ पर भी आप अपने शरीर के रंग को गोरा करना चाहते हैं, हाथों पर, पैरों पर टैनिंग है, अंडर आर्म्स पर, डार्क नेक पर भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं और अपने पैरों के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं। पंद्रह मिनट इस पैक को लगा कर रखें और पंद्रह मिनट बाद हल्के गुनगुने पानी के नीचे अपने पैरों को, हाथों को वॉश कर दीजिए। कमाल के रिजल्ट मिले।